श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय, श्री निजानंद स्वामी की जय, श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। तो अभी प्रकाश सिंधी का इकतीसवां प्रकरण बेहद Wani का प्रसंग चल रहा है। तो अभी तक में 125 चौपाई हुए हैं। अब 126 में चौपाई से आगे बढ़ते हैं। पहले 125 में चौपाई को दोहराते हैं। धाक क्यों रहे अपनी एक या इंड फेर, साथ आए पीयूजी इत दूजी बेर, इत दूजी बेर। लीला दो पहले करी। अब ये प्रसंग जागनी लीला का है। तो जागनी लीला में इसलिए ब्रह्मात्माओं का आगमन हुआ कि ब्रज और रास पूर्ण होने के बाद में भी सब ब्रह्मात्माओं की चाहना पूर्ण नहीं हुई। तामस स्वभाव वाले ब्रह्मात्माओं की चाहना पूर्ण नहीं, इसलिए उनको दिखाने के लिए फिर जागनी लीला आ ये दिखानी पड़ी। तो तो इसमें धाक क्यों रहे अपनी एक या इंड फेर, साथ आए पीयूजी इत दूजी बेरा। तो फिर दोबारा पीयूजी सुंदर साथ के लिए पधारे। लीला दो पहले करी, पहले दोनों लीलाएं की है, दूजे फेरे भी दो ये। तो इस जागनी लीला में भी ना दो प्रकार की लीला है। तो सदगुरु की लीला है वो अलग प्रकार की है और Prannath ji की लीला है ये अलग प्रकार की है। तो इसका यहाँ पर स्पष्टीकरण करके समझा रहे हैं। बिना तारतम ए मायने, तारतम ज्ञान के बिना ये रहस्य न जाने को, ये किसी को भी पता नहीं चलेगा, कोई इस रहस्य को स्पष्ट नहीं कर पाएगा। तो अब यहाँ दो लीला को समझा रहे हैं। एक में उपजा तारतम, तो एक स्वरूप में तारतम ज्ञान प्रकट हुआ। तो एक में उपजा तारतम, सदगुरु के द्वारा तारतम ज्ञान को प्रकट करवाया। दूजे मैंने उजास, Prannath ji के द्वारा तो इसका प्रकाश फैलाया। तो सदगुरु और Prannath ji उनके कार्य सब विशिष्ट रहे। तो इन इन रहस्यों को यहाँ पर समझा रहे हैं। तो एक में उपजा तारतम, दूजे मैंने उजास, तो दोनों ने मिलकर के जागने लीला की है। एक के अंदर तारतम ज्ञान प्रकट हुआ तो दूसरे स्वरूप ने इसको प्रचारित किया। सब विध जाहिर होएसी, जागनी प्रकाश, जागनी लीला जैसे प्रकाशित होगी तो उस समय सब जगह सारी बात फैल जाएंगी, तो किसी को वहाँ छिपाने वाली बात ही नहीं रहेगी। अब तारतम्य का महत्व समझा रहे हैं। तारतम्य ज्योत उद्योत है, तारतम्य की ज्योति तो उद्दित है। तीन थे कहा हो, ये तारतम्य ज्ञान इतना उज्जवल है तो उसमें विशेषता क्या है, उससे क्या होगा, तो इसके लिए समझा रहे हैं। एक सुपन दूजा वतन जीव देखे दोए, तो तारतम्य ज्ञान की विशेषता है तो एक और इससे दुनिया स्वप्न भी दिखेगी और दूसरी ओर तो परम धाम भी दिखेगी, क्योंकि अक्षर ब्रह्म के अंतर्गत आ, वो सुरता है, वो विलास की वृत्ति और खेल की वृत्ति है। तो इस तरह से तो ये वृत्तियां हैं, अलग अलग मान्यता लेकर के बैठ जाती हैं। तो ये इसी प्रकार की वृत्ति है। तो वतन देखत जाहिर दूजी दोए लीला जो करी, ए सब याद आवही इत दोए दूसरी। तो कहते हैं वतन देखत जाहिर, वतन को देखने से ये स्पष्ट हो गया। दूजी दोए लीला जो करी, तो दूजी दूसरी दो लीला जो हुई है उनमें ये सब याद आवही इत दोए दूसरी, तो यहाँ पर बैठ करके दो बात सुनने लगेंगे तो ये सारी वस्तुएं याद आएगी। याद आवे सारे सुख और जीव नयनों भी देखे, परम धाम के सारे सुख याद आ जाएंगे और जीव है और आंखों से भी उस प्रकार देखता है। तो यहाँ ये समझाना चाह रहे हैं एक सौ तीसवीं चौपाई में, याद आवे सारे सुख और जीव नयनों भी देखे। तो जागनी लीला की ये विशेषता रहेगी। ब्रज रास जागनी ये माया की लीलाएं भी सब स्मृति पटल पर अंकित होगी और परमधाम की लीलाएं भी। परमधाम में जागृत होने पर ये सारी लीलाएं उस समय याद आएंगी। तो एक और अब दुनिया में रहते हुए, ये तो बात की बात समझाई, दुनिया में रहते हुए क्या है, एक तो, ये इन लीलाओं का सुख भी और परमधाम का सुख भी और फिर माया का सुख भी, सारा का सारा तो ये इस लीला में समझ सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं याद आवे सारे सुख और जीव नयनों भी देखे। तो जीव अपने दृष्टि से परमधाम के सुख भी देखेंगे, ब्रज रास जागनी सारे सुखों को अपने दृष्टि से देख भी सकेंगे। ये क्षमता उनको दी है।
तारतम सब सुख देव ही, सब लोग तारतम के सुख देंगे। विध विध अलेख विभिन्न प्रकार के असंख्य ऐसे सुख प्रदान करेंगे। या लीला की बातें इत, इन लीलाओं की बात इस यहाँ पर जुआ कहीं न जाए तो जुआ के द्वारा कुछ कहा नहीं जा सकता। सुख दो इत लीजिए मनोरथ पुराए, तो कह रहे हैं दोनों प्रकार के सुख यहाँ लेना। एक तो परमधाम का सुख उसका भी अनुभव कर सकते हैं और दुनिया में अलग अलग स्थानों में भटक रहे हैं जागने लीला में वो भी कर सकते हैं। उससे पहले जो भी लीलाएं हुई है उनको भी याद करके कर सकते हैं। तो इसलिए ये सब असंख्य लीलाएं हैं, तो इन लीला के संदर्भ में कहा नहीं जा सकता, तो हमें तो इनका सुख लेना है और मनोरथ पूरा है, अपने अपने मनोरथ को पूर्ण करना है। या लीला को जो बल बचन सब कैसे, इस जागनी लीला की लीला का सामर्थ्य है, बाद में सब लोग बताने जाएंगे, सब गायन करेंगे। बचन मायने देख के सबे सुख ले से, और इन वचनों का अर्थ लेकर के सब लोग, दूसरे लोग भी, दूसरी सृष्टि भी इस सुख को ग्रहण करेंगे। धन धन ब्रह्मांड ए हुआ, तो ये जागनी लीला का ब्रह्मांड भी धन्य धन्य हो जाएगा। धन धन भरत खंड, भरत खंड भी धन्य हो जाएगा। धन धन जुग सो कलयुग, ये युगों में से कलयुग ये भी धन्य धन्य है, ये धन्य हो जाएगा। जहाँ लीला प्रचंड, जहाँ ये जोरदार लीला हुई है, प्रचंड का तात्पर्य जोरदार प्रखर ऐसी लीला तो यहाँ पर हुई है। धन धन पुरी नौतन, Navtanpuri धन्य है। जहाँ लीला उदय हुई, जहाँ ये लीला उदय हुई है। केता का साथ आइया दूजिए सब कोई, कितने साथ सुंदर साथ उस समय भी आए। और तो उस ये बात सुन करके कितने साथ सुंदर साथ जागृत होते हैं। तो बाद में श्री Prannath ji के समय में दूसरी आत्माएं भी जागृत हुई, ये बात समझा रहे हैं। दूजिए सब कोई, दूसरी लीला में, इसमें दूसरे स्वरूप की लीला, तो उसमें और भी आत्माएं जागृत होती है।
धन धन धनी साथ सो, धाम धनी ने सुंदर साथ के साथ में इतनी कृपा की है, ये भी धन्य है। धन धन तारतम तारतम ज्ञान दे करके सबको जागृत करके ये सारे सुख, सारी लीलाओं को समझा दिया तो इसलिए तारतम ज्ञान भी धन्य है। पूर्ण प्रकाश लाए के पूरा प्रकाश लेकर के आए और सुख दिए, हम हम लोगों को सुख दिया। तो ये सारा उपक्रम हमें जागृत करने के लिए, हमें सुख देने के लिए किया है। तारतम रस बेहद का सब ज़ाहिर किया। तो तारतम का रस मतलब ये रहस्य, बेहद का भी, हद बेहद सभी समझा दिया। तो पहले की बात भी समझा दी, ये सृष्टि रचना से पूर्व की बात भी तो समझा दी। सब ज़ाहिर किया, बहुत विधे सुख साथ को खेल देखते दिया। तो अक्षरातीत धामधनी ने तो ब्रह्मात्माओं को खेल देखते देखते भी अलग अलग प्रकार के अपार सुख प्रदान कर दिए। तारतम रस बानी कर पिलाइए जाको। तो ये तारतम का रस है, ये ब्रह्मवाणी श्री तारतम सागर के माध्यम से किसी को समझाया जाए, पिलाया जाए तो जहर चढ़िया होए जिमी का तो भूमि का जहर चढ़ा होगा तो भी सुख होवे ताको तो उसको जहर से छुटकारा मिलेगा और वो सुखी होंगे। तो ये तारतम का रस है, ये वाणी के रूप में पिलाया है, तारतम सागर के रूप में। तो बाकी तो सतगुरु ने बताया, Prannath ji ने बताया, उसके बाद में तो ये सब वो मिटने वाला था, अदृश्य हो जाने वाला था। तो ऐसे में तो पुनः सुंदर साथ को सबको जागृत करके ये बात कह रहे हैं। जो जीव नींद छोड़े नहीं, जो जीव इस यहाँ पर इतना कुछ समझाया और फिर भी नींद नहीं छोड़ता है, पिलाइए बानी, उसको भी वाणी पिला देना चाहिए। ले आए पीऊ वतन थे, पीऊ अपने घर से वतन परमधाम से ले आए हैं। बल माया जानी तो माया के शक्ति तो बहुत ज़्यादा है, इस माया के बल को समझ करके तो फिर सबने समझौती कर लिया। इसलिए जो लोग ये जीव नींद नहीं छोड़ रहे हैं, उनको ये वाणी पिला देना चाहिए। और स्वयं अक्षरातीत धामधनी ये ब्रह्म ज्ञान लेकर के जगत में आए और उन्होंने सदगुरु को दिया और सदगुरु के द्वारा सबको प्रसारित हुआ।
जहर उतारने साथ को, तो सुंदर साथ के अंदर का जहर है उसको उतारने के लिए ल्याए तारतम, तो ये तारतम लेकर के आए हैं। बेहद का रस श्रवणे, बेहद का रस, तो ये बेहद का रस श्रवण के द्वारा पिलाने के लिए पिलावे हम हम बेहद का रस ये अखंड अखंड लीला का रस है वो श्रवण के द्वारा पिला रहे हैं, श्रवण इंद्रिय के द्वारा। ये सब सुनाने के लिए हमें ये सब कहना पड़ा। ए रस श्रवणो जाके धरे झरे, तो ये रस जिनके कान से अंदर तक उतरेगा। ताए कहा करे जहर, तो उसको माया का असर नहीं करेगा, नहीं होगा। तारतम का जहर, माया का रहस्य उस समय काम नहीं आएगा। सुपन ना होवे जागते, ये रस श्रवण जाके झरे, जिनके अंदर ये तारतम ज्ञान का रस है वो अंदर तक उतरेगा, जिनके श्रवण इंद्रिय से सुनकर के अंदर तक पहुंचेगा। ताए कहा करे जह, जहर, उसको माया का जहर क्या असर कर पाएगा, उसको नहीं कर पाएगा। सुपन ना होवे जागते, तो जागते हुए तो स्वप्न नहीं देखिता बैर, तो जागते हुए तो स्वप्न नहीं होगा। जब जागेंगे तो स्वप्न नहीं रहेगा, स्वप्न में होंगे तो जागेंगे नहीं। तो वो बात यहाँ पर समझा रहे हैं। सुपन होवे नींद थे कई इंड अलेखे, तो ये सारे ब्रह्मांड बने वो स्वप्न में नींद में बने हुए हैं। छिन छिन आँखा खोलिए तब कछुए ना देखे, एक क्षण में यदि हम आँखा खोल देते हैं तो कुछ भी दिखने वाला नहीं है। एही रस तारतम का चढ़िया जहर उतारे, तो तारतम का रस ही ऐसा है जो जहर चढ़ने के बाद में ये उल्टी सुल्टी उथल पुथल बातें सही लगने लगी हैं, वो सारी बातें तो ये तारतम का रस है, ये उनको मिटा देगा और तो उनको स्वच्छ समझने लायक बनाएगा। तो <clears throat> तो यही रस तारतम का चढ़िया जहर उतारे, निर्विषी काया करे, शरीर को विष रहित बना देगा। जीव जागे करारे, तब जीव जागृत होकर के परम सुख का अनुभव करेगा।
जागे सुख अनेक हैं, जागने पर अनेक प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं। इत ही अलेख इसी जगत में भी जागृत होंगे तो तो यहाँ के भी सुख मिलेंगे और परमधाम के भी सुख मिलेंगे, ब्रज और रास लीला के भी सुख मिलेंगे। यहाँ तो इतना सुख है जिसको पता ही नहीं जा सकता है। वतन सुख लीजिए, जीव नयनों भी देखे। तो इसमें समझा रहे हैं कि वतन के सुख उनको भी ले लेना चाहिए। तो अब ये तो परमधाम के सुख हैं तो उसको भी लेना चाहिए और ये जागृत होने पर परमधाम के सुख भी मिलेंगे, ब्रजरास जागनी दुनिया की लीलाओं का भी अनुभव हो जाएगा। तो जागे सुख अनेक हैं, इत ही अलेखे, वतन सुख लीजिए, जीवन नयनों भी देखे। जागृत होने पर क्या विशेषता है? दुनिया का सुख भी देखते रहो और परमधाम का सुख भी, परम सुख को भी प्राप्त करो। ये जागनी लीला की विशेषता है। तो जीव नयनों भी देखे, अंतर की दृष्टि खोल करके आगे की बात भी देख सकते हैं और इस दृष्टि से दुनिया का व्यवस्थापन भी देख सकते हैं। सुख बड़े तारतम्य के क्यों जाहिर कीजिए। तारतम्य के सुख है, उसका तो कोई पारावार ही नहीं है, उसको कुछ शब्दों के द्वारा कैसे बताया जा सकता है। तारतम्य के ये सुख है, इसको सामान्य रूप से जाहिर नहीं करना चाहिए। तो बानी मायने देख के जीव जगाए लीजिए, जिसको भी तो ये इस वाणी का अर्थ समझ में आ जाए तो उस व्यक्ति को चाहिए कि वो जिसको समझ में आ जाएगा तो उसको बहुत कुछ आनंद का अनुभव होगा। तो इसलिए इस वाणी के मायने को देख करके आप जागृत हो जाएं। ए वचन साथ के कारणे, सुंदर साथ के लिए ये बात कही जा रही है। मैं तो बाहर पाड़े, मैं तो ये बाहर दिखाया, ये सब सुंदर साथ को जागृत करने के लिए है। तो ये वचन है सुंदर साथ के लिए हमने कहे, मैं तो बाहर पाड़े, मैंने इनको प्रकाशित किया है। दरवाजे बेहद के, तो इसे तो, तो बेहद के दरवाजे अनेक उखाड़े, मैंने इन सरल शब्दों के द्वारा अनेक दरवाजों को भी नेस्त नाबूद कर दिया।
तो ये है कि अनेक दरवाजे का मतलब जिसके द्वारा ब्रह्म ज्ञान जिसमें आगे बढ़ते जाएंगे तो ब्रह्म ज्ञान का अनुभव हो सकता है, किंतु वो हुए बिना ही तो माया के अंतर हैं, उनके लिए यहाँ पर कह रहे हैं। तो दुनिया में माया मोह में रहते हैं तो कब क्या कार्य किस समय किस प्रकार से करना चाहिए वो पता ही नहीं होता है। तो ऐसे में जागृत होंगे तो, तो बहुत कुछ पता चलने लग जाएगा। तो अभी अभी के प्रसंग को यहीं रखते हैं, चौपाई दोहराते हैं। ए वचन साथ के कारणे मैं तो बाहर पाड़े, दरवाजे बेहद के अनेक उगाड़े। तो अनेक प्रकार से बेहद के द्वार को खोल दिया है, ये बात यहाँ पर समझा रहे हैं। प्रणाम।